हेलो बच्चों, नमस्कार। Gyansindhu Coaching Classes में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हिंदी कक्षा 10 का, जो कि covid 19 के कारण 30% आपका सिलेबस कम हुआ, उसी के आधार पर हम ये मॉडल पेपर लेकर आए। आप सभी एक बार शेयर कर दीजिए और चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला प्रश्न आपका है कि सही कथन पहचान कर लिखना है आपको। सही कथन कौन सा है वो आप पहचान कर लिखिए। क्या प्रेमचंद एक प्रमुख नाटककार हैं? बिल्कुल नहीं, प्रेमचंद नाटककार तो हैं लेकिन प्रमुख नहीं है। प्रमुखता वो निबंधकार और कहानीकार हैं। डॉक्टर श्याम सुंदर दास प्रसिद्ध कवि थे? बिल्कुल नहीं, श्याम सुंदर दास एक प्रसिद्ध आलोचक थे, कवि नहीं थे। ध्रुव स्वामी जयशंकर प्रसाद का नाटक है, बिल्कुल राइट आंसर है आपका, थर्ड ही ऑप्शन सही हो जाता है। जयशंकर प्रसाद का नाटक है ध्रुव स्वामी। अगला प्रश्न, किसी एक कृति के लेखक का नाम बताना है। आकाशदीप, आकाशदीप जयशंकर प्रसाद की है, ठीक है, तो आकाशदीप आपको। त्यागपत्र जैनेन्द्र की है, किसकी है? जैनेन्द्र की। त्यागपत्र जैनेन्द्र की है। और ठूठाम ये भगवत शरण उपाध्याय की है, किसकी? भगवत शरण उपाध्याय जी की है। क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की है। और जो की है एक आपकी आत्मकथा, क्या भूलूं क्या याद करूं हरिवंश राय बच्चन की आत्मकथा है। और किसकी है? हरिवंश राय बच्चन की। चलिए आगे देखते हैं, किसी एक आलोचना लेखक का नाम लिखिए। तो भाई आप आलोचना लेखक का नाम सर्वप्रथम और सर्वप्रसिद्ध, यानी किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिख लीजिए। आचार्य रामचंद्र शुक्ल लिख लीजिए, जो कि एक बहुत बड़े आलोचक के रूप में हमारे हिंदी साहित्य के धरोहर के रूप में समझ लो, एक प्रकार से हिंदी साहित्य के सर्वोत्तम आलोचक रहे। आगे देखिए, शेखर एक जीवनी कृति किस विधा पर आधारित है? तो बच्चों शेखर एक जीवनी अज्ञेय जी की कृति है और ये आत्मकथा और उपन्यास और नाटक इन सब विधाओं में से नहीं है, ये जीवनी भी नहीं है, ये है एक उपन्यास। क्या है? एक उपन्यास है। उपन्यास ये अज्ञेय जी की है। वृंदावन लाल वर्मा की किसी कृति का नाम लिखना है तो मृगनयनी आप लिख लीजिए, मृगनयनी, ठीक है, मृगनयनी वृंदावन लाल वर्मा का है तो आप मृगनयनी लिख लीजिए। छायावाद काव्य की दो विशेषताएं आपको लिखनी है, तो रहस्यवादी भावना हो जाएगी, रहस्यवादी भावना, सौंदर्य एवं प्रेम, ठीक है, सौंदर्य एवं प्रेम, रहस्यवादी भावना, सौंदर्य एवं प्रेम, ये दो आपकी, ये दो आपकी क्या हो जाएंगी, ये दो आपकी, अ, छायावादी विशेषताएं हो जाएंगी। आगे देखिए।
उर्वशी और कश्मीर सुषमा के रचयिताओं के नाम बताना है। उर्वशी एक खंडकाव्य है जो, सॉरी, उर्वशी महाकाव्य जो रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखा गया। उर्वशी जो है माँ रामधारी सिंह दिनकर द्वारा लिखा गया है। और कश्मीर सुषमा श्रीधर पाठक, ठीक है, श्रीधर पाठक, श्रीधर पाठक के द्वारा कश्मीर सुषमा लिखा गया। सुमित्रानंद पंत की जो है दो काव्य कृतियों के नाम लिखिए। तो एक तो आप युगांत ले लीजिए, युगांत, युगवाणी, युगांत, युगवाणी, ये सुमित्रानंदन पंत की रचनाएं हैं। अब आप देखिए गद्यांश आएगा, हे भगवान तप के लिए विपद के लिए इतना आयोजन, तो मैं व्याख्या भी कर देता हूँ। तो ममता अपने पिता से कहती है कि हे भगवान, हे पिताजी, आप इतनी दौलत लाए हैं, ये किस लिए? तो उसका पिता जवाब देता है कि ये विपद के लिए और भविष्य के लिए रखेंगे हम। तो वो कहती है कि हे भगवान, विपत्ति के लिए और विपदा के लिए इतना बड़ा आयोजन करने की क्या आवश्यकता है, क्योंकि यह कृत्य जो आपने किया है परम पिता की इच्छा के विरुद्ध है, इतना साहस नहीं करना चाहिए। पिताजी भीख, हम लोग भीख मांगकर गुजारा कर लेंगे, क्या कोई हिंदू भूपृष्ठ पर नहीं बचा रहेगा जो हमको भीख दे देगा, दो मुट्ठी अनाज दे देगा? ठीक है, चलिए अब अगला है गद्यांश का संदर्भ। तो संदर्भ आप जान गए होंगे। ममता, ममता कहाँ से है? ममता के लेखक जयशंकर प्रसाद हैं। ठीक है, ममता एक कहानी है, जयशंकर प्रसाद इसके लेखक हैं। कौन है? ममता के जयशंकर प्रसाद हैं। अपने पिता का कौन सा कृत्य परमपिता की इच्छा के विरुद्ध लगा, उसका उत्कूच लेना, धन इकट्ठा करना, विपत्ति के लिए धन थाल भर लाना, वो दूसरा देखो गद्यांश है, अजंता से लिया गया है और इसकी रेखांकित अंश की व्याख्या हम कर देते हैं। अजंता से लिया गया है, उनकी जमीन पर चित्रों की एक दुनिया सी रच दी गई। तो आप इसकी व्याख्या करेंगे कि अजंता की गुफाओं की ज़मीन पर, भूमि पर चित्रों की एक विचित्र दुनिया बनाई गई। उसमें तमाम आचार्यों ने और उनके चेलों चेलों ने, उनके शिष्यों ने, कलावंतों ने उसमें तमाम प्रकार से चित्रण किया और तमाम चित्रों की एक सशरीर, तमाम चित्रों को सशरीर कर दिया और उसमें प्राण फूंक दिए, सारे चित्र जीवंत हो उठे थे। ठीक, तो ये आप इसकी व्याख्या कर दीजिएगा। तो अब ये कहता है रेखांकित अंश, तो संदर्भ ले लीजिए, संदर्भ अजंता है और अजंता के लेखक हैं भगवत शरण उपाध्याय। अजंता के लेखक भगवत शरण उपाध्याय। रेखांकित अंश की व्याख्या बता दी। अब देखिए पहाड़ों को जीवंत कैसे आया, गद्यांश के आधार पर लिखिए। तो आप यहाँ से स्टार्ट कीजिएगा जहाँ से रेखांकित अंश है और पूरा लिख दीजिए कि कैसे पहाड़ जीवंत हुए।
अब देखो, एक पद्यांश मिलेगा और इस पद्यांश की आपको संदर्भ सहित काव्यगत सौंदर्य सहित व्याख्या करनी होगी। तो आप इसका देखिए संदर्भ क्या है, झांसी की रानी की समाधि पर, और लेखिका हैं सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान कहती हैं कि इससे भी हम सुंदर सुंदर समाधियां संसार में पाते हैं, देखने को हमें मिलती हैं, परंतु क्या होता है, उन समाधियों पर निशीथ माने रात्रि में, मध्यरात्रि में क्षुद्र जंतु अर्थात छोटे छोटे झींगुर जैसे कीड़े मकोड़े ही उनकी गाथा का वर्णन गाते हैं और किसी कवियों की वाणी में उनका वर्णन नहीं गाया जा सकता। परंतु ये जो समाधि है, झांसी की रानी की जो समाधि है, इसकी एक अमिट कहानी है, इसकी कहानी कभी ना मिटने वाली है और कवियों की अमर गिरा में है। अमर गिरा अर्थात अमर वाणी, गिरा माने वाणी, कवियों की अमर वाणी में इसकी कहानी अमिट है, कभी नहीं मिटेगी, क्योंकि स्नेह और श्रद्धा के साथ वीरों की वाणी गाई जाती है। आगे देखिए, सुनि सुंदर बैन सुधारस साने, सयानी है जानकी जानी भली, और तिरछे करी नयन देसे। अब इसका अर्थ देखिए, ये आपका वन पथ पर से लिया गया, कहाँ से? वन पथ पर से लिया गया है। तो <clears throat> सुंदर बैन, सुंदर बैन माने सुंदर वचन सुनकर के, सुधा रस से सने हुए, अमृत के रस से सने हुए सुंदर वचन सुनकर के किसके? ग्रामीण ग्राम वधुओं के, सयानी हैं, चतुर हैं, जानकी सीता जानी भली, भली भांति चतुर सीता जो हैं वो भली भांति जान गई, क्योंकि वो सीता बहुत चतुर हैं। तो जो अमृत से सने हुए जो वहाँ के उनके वचन हैं किसके? ग्राम वधुओं के, वो समझ गईं। फिर तिरछे करी नयन, अपने नेत्रों को तिरछा करके उनको कुछ समझा करके मुस्करा करके आगे बढ़ गईं। तुलसीदास जी कहते हैं ते ही अवसर सो हैं सभी, उस, उस अवसर पर यानी उस समय ऐसे सब सुशोभित हो रहे थे। अवलोकत माने देख करके, अपने नेत्रों का लाभ अली माने समस्त सखियां प्राप्त कर रही थी, अवलोकत माने देख कर, और उन सभी ऐसे सुशोभित हो रहे थे, उनको देख करके समस्त जो सखियां थी अपने नेत्रों की अपने नेत्रों का लाभ उठा रही थी। अनुराग तड़ाग में, अनुराग तड़ाग मतलब अनुराग रूपी प्रेम रूपी सरोवर में भानु उदय, भानु माने स्त्री, राम रूपी सूर्य के बिगसी माने उदय माने उदित होने से, बिगसी माने खिल उठी, मनो माने मानो, मंजुल माने सुंदर, कंज माने कमल की कली। मानो अनुराग रूपी सरोवर में, प्रेम रूपी सरोवर में राम रूपी भानु के उदित होने पर, राम रूपी सूर्य के उदित होने पर मानो कमल की खली खिल उठी हो। ठीक है, तो अब इसके काव्यगत सौंदर्य में लिख दीजिएगा रस, रस इसका श्रृंगार है, छंद सवैया है, क्या है? सवैया छंद है, श्रृंगार रस छवैया सवैया छंद है। और, और उन अनुप्रास सा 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 की आवृत्ति होने से अनुप्रास अलंकार है, उपमा अनु अलंकार है, और और रूपक अलंकार यहाँ पर लिया गया है, मनो आ जाने से उत्प्रेक्षा अलंकार हो गया है। ठीक है, आगे देखिए, अब जीवन परिचय एक लेखक का देना होगा और एक रचना का नाम लिखना होगा। आप दो चार रचनाएं भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको रचनाएं आती हैं तो सब लिख दीजिए। वैसे एक इंपॉर्टेंट होती है, एक का एक नंबर यहाँ पर दिखाया गया है, वो आपको मिलेगा एक रचना लिखने से, और एक को नहीं लिखेंगे तो एक को नंबर नहीं मिलेंगे। आपको जीवन परिचय का दो अंक मिलता है, तीन अंक का टोटल होता है। तो रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, भगवत शरण उपाध्याय, सारे के सारे जीवन परिचय हम पढ़ा चुके हैं, प्लेलिस्ट में पड़े हुए हैं। आप अभी आ जाइए और प्लेलिस्ट से अपना, अपना पूरा सिलेबस पूरा कर लीजिए। ठीक है, चिंता रहित होकर मत बैठिए। बोर्ड आपको ये कभी नहीं कहेगा कि आप पढ़ नहीं रहे थे तो आपके लिए लाओ थोड़ा सा पेपर कम कमज़ोर बना दिया जाए, पेपर हल्का बना, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। पेपर सबके लिए समान आएगा और सबके लिए सत्तर अंक का आएगा। ये भी तो नहीं होगा कि किसी के लिए कम, लेकिन आप कर्म कैसा कर रहे हैं, आप जैसा कर्म कर रहे हैं सत्तर में से आपके कर्मानुसार अड़सठ और सत्तर और पैंसठ और पचास और चालीस आप पाएंगे, वो आपके कर्मानुसार होगा। आपके लिए ईश्वर ने सत्तर नंबर बना रखे हैं, पूरे सत्तर आप ले सकते हैं, लेकिन आप मेहनत कितनी करते हैं आपके कर्मों पर आधारित। अगर आप अच्छे कर्म करेंगे तो जरूर सत्तर में सत्तर पाएंगे, यानी अच्छे कर्म मतलब बहुत मेहनत से पढ़ाई। फिर एक कवि का जीवन परिचय लिखना होगा, तो वो आपको वैसे ही आपको सब मिल जाएगा प्लेलिस्ट में, आप तुरंत जाइए और ये सारे जीवन परिचय पढ़ लीजिए। फिर आपको संस्कृत खंड का एक गद्यांश मिलेगा, जिसका आपको क्या करना होगा, हिंदी अनुवाद करना होगा। इयम नगरी विविध धर्माणाम संगम स्थली, ये नगरी विभिन्न धर्मों की संगम स्थली है। महात्मा बुद्ध, अगर आपको बहुत कायदे से समझना है तो प्लेलिस्ट से जाकर के समझिए। महात्मा बुद्ध, तीर्थंकर, पार्श्वनाथ, शंकराचार्य, कबीर, गोस्वामी तुलसीदास, अन्य चा बहवा और अन्य बहुत से महात्मनः महात्मानः महात्मा अत्र आगत्य यहाँ पर आकर के स्वीयान माने अपने विचारान प्रासारयन, अपने विचारों को फैलाया। न केवलम दर्शने साहित्य, न केवल दर्शन और साहित्य में, धर्मे धर्म में, अपितु बल्कि कला क्षेत्रे अपि, कला क्षेत्र में भी इयम नगरी, यह नगरी विविधानाम कलानाम, विभिन्न कलाओं, विविध कलाओं, शिल्पानाम चक्रते और शिल्पों के लिए लोके माने संसार में, विश्रुता माने प्रसिद्ध है। अत्रत्या माने यहाँ की कौशेय शाटिका रेशम की साड़ियाँ देशे देशे देश देश में सर्वत्र स्पृह्यन्ते चाही जाती हैं। और अत्रत्या माने यहाँ की प्रस्तर मूर्तया, पत्थर की मूर्तियां प्रथिता माने प्रसिद्ध हैं। इयम निजाम यह अपनी, इयम माने यह अपनी, निजाम माने अपनी, प्राचीन परंपराम प्राचीन परंपरा का इदानीम माने आज भी, परिपालयत माने परिपालन कर दियो। संदर्भ भी इसका लिखेंगे तो प्रस्तुत संस्कृत गद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक के संस्कृत खंड के वाराणसी नामक पाठ से लिया गया है। सार्था प्रवसतो मित्रम, सार्था माने धन, धन जो होता है वो प्रवास में मित्र होता है। और भार्या मित्रम गृहेसता, घर में मित्र पत्नी होती है। आतुरस्य भिसंग मित्रम, रोगी का मित्र भिसंग माने दवाई होती है। और दानम मित्रम मरिष्यता, और मरने वाले के मित्र जो होता है वो क्या होता है, दान होता है। तो आप इसका गद्यांश लिखिएगा। तो ये जो है जीवन सूत्राणि से लिया गया है, तो आप लिख दीजिएगा। एक श्लोक आएगा दो अंक में, तो इस श्लोक का भी जुगाड़ कैसे करके याद किया जाए ये सब हम बता चुके हैं एक वीडियो में। इस श्लोकों को कैसे कंठस्थ किया जाए, इस श्लोक को कैसे याद किया जाए, ठीक है। class 10th में श्लोक को कैसे याद किया जाए तो आपको वीडियो मिल जाएगा, देख लीजिए। और फिर जो है ये प्रश्न आएंगे, दो प्रश्नों का उत्तर देना होगा और दो अंक आपको फटाक फटाक मिल जाएगा। तो आप दे दीजिए, सबके दे दीजिए। तो वाराणस्याम कति विश्वविद्यालयः, त्रयः विश्वविद्यालयः कौन, तो, तो तीन विश्वविद्यालय हैं वाराणसी में। <clears throat> वाराणस्याम त्रयः विश्वविद्यालयाः सन्ति और एते च इस प्रकार हैं, एते च और ये हैं संस्कृत विश्वविद्यालय, काशी विद्यापीठ, डॉक्टर संपूर्णानंद विश्वविद्यालय, ठीक है। अलक्षेन्द्रः सेनापतिं किम आदिशत्, अलक्षेन्द्रः सेनापतिम आदिशत् यत् वीर पुरुराजस्य बंधनं मोचय, वीर पुरुराजस्य बंधनानि मोचय, ठीक है, बंधनानि मोचय यानी उसके बंधन खोल दो। चंद्रशेखर कहा आसीत्, तो देशभक्तः आसीत्। शिष्य श्वेतकेतो पिता उद्दा आरुण्या उद्याल आरुण्याः श्वेतकेतो पिता आरुण्या उद्दालकः अस्ति, ठीक है, उद्दालकः आरुण्या उद्दालकः। ग्रामीणान् कः उपाहसत्, ग्रामीणान् नागरिकः उपाहसत्, नागरिकः उपाहसत्। हास्य और करुण रस, तो हास्य रस का हमने बताया है। हंसी हंसी भाजें देख दुल्हा दिगंबर को, पाहुनी जियावे हिमाचल के उछाह में, और शीस पर गंगा हंसे भुजनि भुजंगा हंसे, हास ही को दंगा भयो नंगा के विवाह में। ये हो जाएगा उदाहरण। परिभाषा लिखेंगे, जहां पर हास नामक स्थायी भाव विभाव अनुभाव व्यभिचारी भाव आदि के द्वारा पुष्ट होता है वहां हास्य रस की निष्पत्ति होती है। करुण रस शोक नामक स्थायी भाव विभाव अनुभाव व्यभिचारी भाव आदि के द्वारा जब पुष्ट होता है तब करुण रस की, शोक नामक स्थायी भाव तो करुण रस की निष्पत्ति होती है। और मणि खोए भुजंग सी जननी वाला आप उदाहरण लिख सकते हैं। उपमा अलंकार, जहाँ उपमेय में उपमान की तुलना की जाए, उपमेय में से उपमान की तुलना की जाए, वहाँ उपमा अलंकार होता है। और उपमा का पीपर पात सरिस मंडोला लिख सकते हैं। उत्प्रेक्षा अलंकार, जहाँ पर उपमेय में उपमान की संभावना हो वहाँ उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। इसमें मनु मानो जनु जानो आज वाचिक शब्द लगे, जैसे मानो हवा के जोर से सोता हुआ बादल जगह वाला आप उदाहरण लिख सकते हैं, या मन शैल पर आतप परो प्रभात वाला। रोला और सोरठा, रोला जीती जाती हुई भारतबाजी, वो वाला लिख दीजिएगा। और रोलम जानते हैं चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं, चार चरण होते हैं, है ना, सममात्रिक छंद है। और दो सोरठा जो है, सोरठा दोहे के उल्टा होता है, ग्यारह तेरह मात्राएं होती हैं, तेरह ग्यारह होती हैं। प्रथम और तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं, द्वितीय और चतुर्थ चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं। मतलब जो देखो देखो ये, ये है रहीमन पानी राखे बिन पानी सब सून, तो रहीमन पानी राखिए जैसे लिखा हमने, रहीमन पानी राखिए, तो ये ग्यारह मात्राएं होगी, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो ग्यारह और तेरह मतलब प्रथम। देखो दोहा में क्या होता है, दोहा में होता है प्रथम और तृतीय में, प्रथम और तृतीय में क्या होता है, प्रथम और तृतीय में तेरह ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, तो प्रथम और तृतीय में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं, ठीक है, किसमें, दोहा में। और इसके उल्टा कर लीजिए तो प्रथम और तृतीय में ग्यारह ग्यारह हो जाएंगे और द्वितीय और चतुर्थ में तेरह तेरह मात्राएं हो जाएंगी, ठीक है। चलिए अब सोरठा लिख दीजिएगा, गन्नायक करिवर बदन वाला उदाहरण बता चुके हैं अन्य पेपर्स में। अब देखो इसमें से एक एक के मेल से आपको शब्द बनाना है। आति, तो तीन के मेल से एक एक शब्द, तो अति से अत्याचार हो जाएगा, अनुगमन हो जाएगा या अनुसेवक हो जाएगा, अनुचर हो जाएगा। अब इसे अभिमान, अभिवादन, और उप से है उपनयन, उपेंद्र, उपवास, और वी से विशिष्ट, विशेष, विभावना, विग्रह, सह से सहायता, सहकार, सहधर्म। और फिर ये देखो प्रत्यय आए हैं, तो प्रत्यय जानते हो अब लास्ट में लगता है, तो ता लास्ट में लगाइएगा, लघुता, प्रभुता, पन है तो बचपन, फिर बचपन हो जाएगा, लड़कपन हो जाएगा, ये लिख लीजिएगा। आई, लिखाई, पढ़ाई, फिर वहाँ है चौदहवां, पंद्रहवां, पंद्रहवां, ग्यारहवां लिख लीजिए। और त्वा है तो घनत्व, कटुत्व, ई है तो कमनीय, विचारणीय, है ना, ये सब लिखिएगा। अब देखिए समास और समास विग्रह, उच्च निम्न, उच्च और निम्न द्वंद्व समास, पंचतंत्र द्विगु समास है, पांच तंत्रों का समूह, नीलांबर नीला है जो अंबर, कर्मधारय समास है, त्रिलोचन तीन नेत्रों वाला और या तीन नेत्रों का समूह, तो ये कह सकते हैं तीन नेत्रों का समूह, तो ये आपका द्विगु आ जाएगा। शताब्दी सौ वर्षों का, तो ये सौ वर्षों का समाहार, तो ये क्या हो जाएगा, सौ वर्षों का समाहार, ये कह लो समूह कह लो, तो सौ वर्षों का समूह, ये क्या हो जाएगा आपका द्विगु समास हो जाएगा। महापुरुष महान है जो पुरुष, कर्मधारय समास हो जाएगा। आगे देखिए, उजला का जो आपका तत्सम बनेगा उज्ज्वल बनेगा, उज्ज्वल हमेशा स्पेलिंग देख लिए। हाथी का हस्ती बनेगा, सात का सप्त बनेगा, सपना का स्वप्न हो जाएगा, और कान का कर्ण हो जाएगा, गांव का ग्राम हो जाएगा। ठीक है, ये आप देखिए। फिर दो दो पर्यायवाची आपको देखना है। किनारा का पुलिन हो जाएगा, पुलिन हो जाएगा, तट हो जाएगा, कगार हो जाएगा, है ना। तालाब का तडाग हो जाएगा, तडाग हो जाएगा, सरोवर हो जाएगा, पत्थर का पाषाण हो जाएगा, पाषाण, पाहन, पत्थर, प्रस्तर हो जाएगा, प्रस्तर, और देह का शरीर, अंग और गात, घोड़ा का घोटक, हय, और उपवन का बगीचा, वाटिका, बावड़ी, ये लिख लीजिएगा। अब देखिए संधि करना है, संधि का नाम भी लिखना, तो आपके सिलेबस में एक ही संधि है, यण संधि, है ना, तीस परसेंट में कट गई बाकी जो संधि थी। तो इत्यत्र का क्या हो जाएगा, इत्यत्र, ये ऐसे लिखेंगे इत्यत्र, तो ये कौन सी संधि, यण संधि। अद्यैव का क्या हो जाएगा, आद्यैव, ये कौन सी संधि, यण संधि। वनौषध का क्या हो जाएगा, वनौषधि, कौन सी संधि, वृद्ध संधि। और सदा का सदैव, सदैव हो जाएगा कौन संधि, वृद्धि संधि। लेकिन इसमें वृद्धि दे दिया गया है, लेकिन आपका यणै संधि बचा है। स्वागतम में स्वागतम हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा क्या, यण संधि। आगे देखिए, नदी और द्वितीया विभक्ति बहुवचन में रूप बताना है आपको नदी के। फिर आपका एक आ गया अनुवाद करिए। अनुयोग वृक्षों से पत्ते गिरते हैं, तो आप इसको लिखिएगा वृक्षात पत्राणि, ठीक है, वृक्षात, वृक्षात, तो वृक्षाणाम यहां पर लिखेंगे, वृक्षाणाम पत्राणि पतंति, ठीक है, ये बन जाएगा आपको वृक्षाणाम पत्राणि, पत्राणि पतंति, यानी वृक्षों से पत्र गिरते हैं, तो वृक्षों से पत्ते गिरते हैं, तो वृक्षाणाम पत्राणि पतंति लिखेंगे आप। तो मैं वाराणसी जाऊंगा, तो अहम वाराणस्याम, वाराणस्याम गमिष्यामि, गमिष्यामि, ठीक है, जाऊंगा।
तो देशभक्ताः निर्भीकाः सन्ति, ये लिख देंगे, या निर्भीका भवन्ति। देशभक्ताः, देशभक्ताः निर्भीकाः भवन्ति, निर्भीक होते हैं, ठीक है। पक्षी कलरव करेंगे तो खगाः, खगाः कलरवम करिष्, करिष्यन्ति, ठीक है, करिष्यन्ति करेंगे, करिष्यन्ति करेंगे, ठीक है। तुम घर जाओ, तुम गृहम गच्छ, ठीक। आगे देखिए, अब ये निबंध लिखना होगा तो निबंध हम करवा चुके हैं आपको। आ, देखो महंगाई पे करवा देंगे, प्रदूषण की समस्या समाधान करवा चुके, भ्रष्टाचार करवा चुके, वन संरक्षण करवा चुके, नारी शिक्षा, ये दो नहीं करवाएं, करवा देंगे। अब बाकी मेवाड़ मुकुट आपका जो खंडकाव्य है, जो भी आपके ज़िले में चलता है आप उसे कीजिएगा। देखो आपके ज़िले में जो चलता है आप उसे कर लीजिए, ये बताने में थोड़ा सा समय अधिक लगेगा। तो आज का पेपर आपको कैसा लगा बहुत ही जल्दी हमें कमेंट बताइएगा। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आज जुड़ने के लिए आप सभी का।